सबसे पहले बात राहूल गांधी के बयान पर प्रधान मंत्री के उस पलटवार की जिसकी गूंज दूर तक सुनाई देने वाली है क्योंकि सवाल बयानबाजी की भाशा से जुड़ा है पहले कॉंग्रेस ने प्येम मोदी पर भाशा की मर्यादा तोड़ने का अरूप लगाए थे अब राहूल गांधी के बयान के बार मोदी ने इसे एक कामदार को नामदार की ठोकर करार दे डाला है आपको पता है वे नामदार है हम तो कामदार है और नामदार को कामदार को सदियों से ऐसे ही गाली गलोज करते आये हुए है ऐसे ही ठोकर मारते आये हुए पाँच बरस बाद चुनावी जंग ने फिर से नामदार बनाम कामदार वाला टर्न ले लिया है बज़ा है राहुल गांधी का प्रधान मंत्री मोधी पर तीखा हमला और इस भाशा पर प्रधान मंत्री का जवाबी पलटवार जैसे ही मैंने ये देश के एक्सरे की बात की नरेंद्र मोधी कापने लग गया उसके आदत है जैसे उसको डर लगता है जो जोट बोलना शुरू कर देता है जैसे उसको डर लगता है वो कभी पाकिस्तायन के बात करेगा कभी चाइना के बात करेगा राहुल गांधी पर विल haar मंत्री मोधी का ये वो तीखा तंच है जो वेपक्षी खेमे में अब खलबली का सबब है क्योंकि मोदी ने सैंपी त्रोदा की तरब से आये विरासत टैक्स वाले पयान को अब सीधे सीधे राहूल गांदी के सोच से जोड दिया है कॉंग्रेस उर्सी के लिए छटपटा रही है कॉंग्रेस इसे प्रधान मंत्री की बॉक लाहत बता रही मुद्दे से भटकाने की कोशिश करार दे रही है इस बीच फिर से मंगल सुत्र वाला चैप्टर चर्चा में प्यम मुद्दी ने मंगल सुत्र का हवाला दोबारा दिया तो कॉंग्रेस ने भी पलटवार में हदो की परवार नहीं की मंगल सुत्र हो सोटा मोटा सांधिया सुना चांधि का गैरा हो इसे पवित्र माना जाता कॉंग्रेस उसे जब्त करके अपनी वोट बैंक मजबूत करने के लिए बांटने की सारवजनित गोशना कर रही है बताएं किस पन्य पर हमने धन पुनर विटरन का जिकर किया है हमने कहा है कि हम मंगल सूत्र लेंände निम्नमध्यवर्गों परिवारों से और किसी और को मंगल सूत्र पहन वायेंगे जो व्यक्ति मंगल सूत्र का सम्मान नहीं किया है अपनी जीवन में आज वो मंगल सूतर के बारे में बोल रहे हैं प्रधान मंतरी मोधी ने दावा किया कि जब खुद की विरासत में मिली संपत्ति को बचाने की बात आई थी तो पूर्व प्रधान मंतरी राजीव गांधी ने विरासत टैक्स को ही खत्म कर दिया था और अब नए सिरे से-से मुद्दा बनाया जा रहा है था विरासत टैक्स पर पहस बीच में प्रधान मंतरी मोधी ने दावा किया कि जब खुद पूर्व प्रधान मंतरी राजीव गांधी के सामने विरासत टैक्स चुकाने की नौबत आई था उनकी सरकार ने इस टेक्स को ही खत्म कर दिया। ऐसे में इस टेक्स का इतिहास क्या है यहां ये जानना भी बहुत जरूरी हो जाता है। 1903 में संसत ने स्ट्रेट ड्यूटी डेट्ट टेक्स एक्ट पास किया था। इसके तहट संपत्ती के मालिक की मौत के बाद संपत्ती जिस भी व्यत्ति को मिलती थी उसके लिए चल अचल संपत्ती के साथ ही खेती की जमीन की कीमत पर टेक्स चुकाने का प्रावधान था। टेक्स तभी वसूला जाता था जब विरासत में मिली प्रॉपर्टी की कीमत तए मुल्य की सीमा से ज्यादा होती थी विरासत में मिली संपत्ति का आकलन बाजार कीमत के आधार पर होता था 1960 में इस कानून में संचोधन किया गया इससे ओडिशा, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर की संपत्ति इस एक्ट के दाइरे से बाहर होता स्टेट ड्यूटी डेथ टेक्स कानून में 1968, 1982 और 1984 में भी बदलाव किया गया बाद में विरासत में मिली 20 लाख रुपई से ज्यादा की संपत्ति पर टेक्स 85 फिसद तक पहुँच गया 1985 में राजिद गाली सरकार ने इस टेक्स से होने वाली कमाई को इसे लागू करने के प्रशासने खर्च से जादा बताया इसे आधार बताते हो 1985 में ततकालीन वित्मंत्री विपी सिंग ने टेक्स को खत्म करने के घोशना की मौजूदा समय में विरासत में मिली संपत्ति पर कोई टेक्स नहीं है जैसे ही घड़ी का काटा दोपहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शोओ फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शोओ अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे